उन्नीस में आई फिल्म प्रेम से bollywood में कदम रखने वाले संजय कपूर से जुड़ी आज हम आपको एक ऐसी बात बताने जा रहे हैं, जिससे शायद आप अनजान होंगे। संजय की पहली फिल्म प्रेम भले ही बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी, लेकिन उसी साल आई उनकी दूसरी फिल्म राजा ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। राजा के बाद संजय लोगों के बीच काफी मशहूर हो गए थे। उनकी फिल्में भी बॉक्स ऑफिस पर लगातार सफल साबित हो रही थीं। वहीं साल 2003 में संजय कपूर से एक ऐसी गलती हो गई, जिसके बाद उनका करियर लगातार ड्रॉप होने लगा और देखते ही देखते वह पर्दे से भी दूर होते चले गए और अब कभी कभार किसी फिल्म में वह सपोर्टिंग रोल में नजर आ जाते हैं। अब आपको बताते हैं कि संजय कपूर से कौन से बड़ी गलती हो गई थी, जिसकी वजह से उनका करियर तबाह होता चला गया। दरअसल साल 2003 में एक फिल्म आई थी, जिसका नाम था तेरे नाम। रिलीज के साथ ही यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर छा गई थी और ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। दर्शकों को यह फिल्म बेहद पसंद आई थी। इस फिल्म ने सलमान खान को रातों रात सुपरस्टार बना दिया था। वह पर्दे पर इस कदर छाए कि आज तक उनका जलवा बॉक्स ऑफिस पर कायम है। फिल्म तेरे नाम को सबसे पहले निर्देशक अनुराग कश्यप डायरेक्ट कर रहे थे, लेकिन सलमान खान से पंगा होने के बाद उन्हें इस फिल्म से बाहर कर दिया गया था और फिर इस फिल्म के डायरेक्टर सतीश कौशिक बन गए थे। अब ये बात उस वक्त की है जब अनुराग कश्यप इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे थे और इस फिल्म के लिए सबसे पहले उन्होंने संजय कपूर से संपर्क किया था। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो संजय कपूर ने किसी वजह से इस फिल्म को करने से इनकार कर दिया था, जिसके बाद सलमान खान को इस फिल्म का ऑफर मिला। इस फिल्म के बाद सलमान के करियर को एक नई ऊंचाई मिली, वो भी ऐसी ऊंचाई जो उन्हें आज तक बॉक्स ऑफिस का हिट मशीन बनाया हुआ है। वहीं दूसरी ओर इस फिल्म को रिजेक्ट करने के बाद से ही संजय कपूर के करियर में डाउनफॉल होना दिखने लगा था। साल 2003 के बाद से संजय की लगभग फिल्में फ्लॉप और डिजास्टर साबित हुई और अब तक उन्होंने एक भी हिट फिल्म बॉक्स ऑफिस पर नहीं दिया। जब वह लगातार फ्लॉप साबित होने लगे तो उन्होंने फिल्मों से दूरी बना ली और आज वह कभी कभार किसी फिल्म में सपोर्टिंग रोल में नजर आ ही जाते हैं।